HELLO Friends, मेरा नाम है सामल और आपको मेरा YouTube channel Technical Samal में स्वागत है। आज एक नया टॉपिक लेके आया हूँ, वो टॉपिक का नाम है BAR BENDING MACHINE, जो कि एक Spantech कंपनी का BAR BENDING MACHINE है। वो मशीन में क्या पार्ट्स लगता है, वो कैसे काम करता है, उसका बारे में मैं आपको बताएगा। चलिए दोस्तों, मैं आपको BAR BENDING MACHINE के पास लेकर चलता हूँ। दोस्तों ये है Spantech का BAR BENDING MACHINE है, जो कि मॉडल नंबर है। देखिए दोस्तों, ये मॉडल नंबर इधर लिखा हुआ है दोस्तों, देखो model number S B forty two, S B forty two model number है। BAR BENDING MACHINE में अंदर में क्या पार्ट्स रहता है, उसका फंक्शन क्या है, मैं अभी आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों ध्यान से, ये हमारा एमसीबी है, जो कि यूज होता है कि पावर को चालू करने के लिए, कट करने के लिए और शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन के लिए यूज होता है। और ये हो गया हमारा मेन Contactor हो गया, मेन मतलब कि C one, C two, C three, तीन Contactor हो गया है। वो तीन Contactor का काम क्या है, इसका काम क्या है, वो मोटर को फॉरवर्ड घुमाएगा। इसका काम है जो कि मोटर को रिवर्स घुमाता है। और तीन नंबर जो Contactor है उसका काम क्या है दोस्तों, इस video में आपको ये भी देखने को मिलेगा, ये जो Contactor है उसका काम क्या है। इसको बोलते हैं दोस्तों पीएसआर, मतलब कि फेज सीक्वेंसी रिले, उसको भी दूसरा नाम उसका भी है, जो कि उसका दूसरा नाम है वीपीआर भी बोलते हैं, वोल्टेज प्रोटेक्शन रिले बोलते हैं इसको, फेज सीक्वेंसी रिले बोल सकते हैं, वीपीआर वोल्टेज प्रोटेक्शन रिले बोल सकते हैं। और ये जो लगा है R one, R two, R three, R four, वो लगा है, चार गो रिले लगा है, वो कंट्रोलिंग के लिए लगा हुआ है। इसमें T one, T two timer है, दो टाइमर है। और देखिए दोस्तों, ये एक Rectifier सेट है और एक ट्रांसफार्मर है। दोस्तों अभी मैं उसको ऑपरेशन आपको बताएगा, कैसे उसका ऑपरेशन होता है, कैसे फंक्शन करता है, मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। देखिए देखिए दोस्तों, हम अभी वोल्टेज मेजर करके दिखाएगा आपको, थ्री फेज आ रहा है नहीं आ रहा है, फिर हम उसको चला के दिखाएगा आपको। देखिए दोस्तों, मीटर को देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों, इसमें 428 वोल्टेज आ रहा है, दूसरा फेज में 427 आ रहा है और एक में आ रहा है 431। मतलब कि हमारा थ्री फेज जो एमसीबी में वो सप्लाई में बराबर आ रहा है। देखिए दोस्तों, इसका बारे में अब मैं बताता हूँ एक एक करके।
इसमें से जो सप्लाई मिलता है, गौर कीजिए दोस्तों, इसमें से जो सप्लाई मिलता है एमसीबी से, वो डायरेक्ट जाता है हमारा जो Contactor है, वो ये Contactor का ऊपर का पॉइंट को जाता है। इसमें से ये फॉरवर्ड Contactor हो गया, ये रिवर्स Contactor हो गया। जैसे कि R one Y one B one है, उसको जो आएगा घूम के आएगा, जो सप्लाई इसको आएगा वो आएगा क्या है, R one B one Y one ऐसा आ जाएगा उसको। रिवर्स होके आएगा तो ये जो पावर सप्लाई उसको जाके मेन में कनेक्ट होगा, यहाँ आके कनेक्ट होगा, दोनों का कॉमन पॉइंट यहाँ आके कनेक्ट हो गए, ये मोटर को जाएगा। जैसा कि फॉरवर्ड जाएगा तो फॉरवर्ड जाएगा, रिवर्स जाएगा तो रिवर्स जाएगा। देखिए दोस्तों, ये जो पीएसआर है वो पीएसआर में जब थ्री फेज बराबर नहीं मिलेगा, आर वाई बी एक सीक्वेंस में नहीं रहेगा, तो ये हमारा ऑन नहीं होगा। देखिए दोस्तों, इसमें एक आर लिखा हुआ है, रेड लाइट जलता है, इसमें आर लिखा हुआ है और रेड लाइट जलेगा तो हमारा फेज सीक्वेंस में आएगा, फिर ये हमारा ऑपरेशन सही होगा। ये जो नीचे का दोनों पॉइंट है, ये जो पंद्रह नंबर अठारह नंबर दोनों पॉइंट है, वो दोनों अगर फेज आ गया, तीनों फेज आ गया तो ये दोनों एनसी हो जाता है, नॉर्मली क्लोज हो जाता है, जो कि हमारा वो इमरजेंसी का साथ में कनेक्ट रहता है। देखिए दोस्तों, अगर मैं फेज सप्लाई देगा उसको, पावर सप्लाई दे रहा हूँ, देखिए दोस्तों ध्यान से, अभी रेड लाइट आ गया, तीन नंबर Contactor एक बार ऑन ऑफ हो गया, मतलब कि हमारा पावर सप्लाई बराबर है। देखिए दोस्तों, अभी पावर बंद कर रहा हूँ। ये कंट्रोलिंग के लिए लगा हुआ है, जैसे कि फॉरवर्ड रिवर्स और ये जो कॉइल को मैग्नेट डीमैग्नेट करने के लिए लगा हुआ है। ये timer T one T two है। दोस्तों देखो कि फॉरवर्ड रिवर्स के लिए ये टाइमर है। जैसा फॉरवर्ड होता है ये भी ये एक्टिव ही रहता है। फॉरवर्ड होने के बाद में तुरंत ये एक्टिव हो जाता है। ये एक्टिव होने के बाद में ये चालू हो जाता है, जो तीन नंबर Contactor ये चालू हो जाता है। फिर जैसा रिवर्स आता है ये चालू होता है, फिर जैसा ये डीएक्टिव हो जाता है फिर एक्टिव हो जाता है, फिर और एक बार ये मैग्नेट होके फिर ऑफ हो जाता है। इसलिए टाइमर यूज होता है। दोस्तों ये तीन नंबर Contactor का काम क्या है मैं आपको अभी बताएगा। दोस्तों देखिए, पहले ट्रांसफार्मर बताते तो ये ट्रांसफार्मर स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, जैसा कि 440 वोल्ट लेता है और हमको टैपिंग करके हम निकाला है कितना है, एक zero to twenty four volt और जीरो टू सिक्सटी वोल्ट। इसमें देखिए दोस्तों ध्यान से, सिक्सटी वोल्ट देख लीजिए आप लोग दोस्तों, एक ट्वेंटी फोर एक सिक्सटी। दोस्तों ये ट्वेंटी फोर वोल्ट किस लिए यूज होता है? ट्वेंटी फोर वोल्ट हम यूज़ करते हैं जो एक Contactor है। देखिए दोस्तों, ये जो Contactor तीनों का है, Contactor का कॉइल का मैग्नेट के लिए हम ट्वेंटी फोर वोल्ट एसी यूज़ करते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, देखिए वहीं पे लिखा है twenty four volt. A one A two coil रहता है, सब में, सब कॉइल में गया है ट्वेंटी फोर वोल्ट एसी, इसलिए यह ट्वेंटी फोर वोल्ट हम यूज़ किया है। और सेकंड जो सिक्सटी वोल्ट निकलता है वो सिक्सटी वोल्ट किस लिए यूज़ करते हैं, देखिए दोस्तों, ये हमारा ब्रिज Rectifier है, ठीक है। ये ब्रिज Rectifier में हमारा जो सिक्सटी वोल्ट निकलता है एसी, वो ब्रिज Rectifier में जाता है और सिक्सटी वोल्ट डीसी निकलता है। ये डीसी निकल के आके ये तीन नंबर कॉइल को जाता है। देखिए दोस्तों, ये तीन नंबर कॉइल को जाता है, डीसी सिक्सटी वोल्ट जाता है। और ये जो सिक्सटी वोल्ट है ये आके ये जो आउटपुट है इन लोग का, ये कॉइल का और ये कॉइल का, ये जो थ्री फेज सप्लाई बाहर आ रहा है, ये थ्री फेज सप्लाई बाहर आ रहा है इसका Contactor के थ्रू होके इस, इसमें जो दो फेज में कनेक्ट रहता है, जैसा कि यू वी में कनेक्ट रहेगा, ये भी यू वी में कनेक्ट रहेगा, ये दोनों का साथ में कॉमन होके ये इसका जो आउटपुट ये दोनों है वो कॉन्टैक्ट में रहता है। ये क्या काम करता है दोस्तों, जैसा कि ये मैग्नेट हुआ मोटर घूमेगा, जैसा इसका पावर सप्लाई कट होता है फिर तीन नंबर एक्टिव होता है, ये टाइमर का थ्रू में तीन नंबर एक्टिव होगा तो ये जो सिक्सटी वोल्ट डीसी सप्लाई जाएगा हमारा डबल फेज हो, डबल फेज हो जाएगा, डबल फेज कॉइल को जाएगा। आप तो जानते हैं डबल फेज होगा तो क्या होगा, हमारा मैग्नेट बनेगा अंदर में डबल कॉइल में, कॉइल मैग्नेट बनेगा तो ब्रेक का काम करता है दोस्तों। इसमें से समझ में आया दोस्तों, इस ये Third Contactor जो यूज होता है, जो सिक्सटी वोल्ट डीसी यूज होता है, वो मोटर को ब्रेक करने के लिए यूज होता है। मतलब मोटर फॉरवर्ड घूमता है, रिवर्स घूमता है, हम जैसा कि फुट स्विच दबाता है जाता है, जहाँ छोड़ देंगे वहीं ब्रेक करेगा, वहीं एक बार ये एक्टिव हो जाता है। तो उसके बाद में मोटर मैग्नेट होके फिर तुरंत छोड़ देता है, उसका टाइमिंग रहता है, वो टाइमिंग तुरंत छोड़। देखिए दोस्तों, जैसे मैं पावर सप्लाई ऑन करेगा, गौर से देखिए दोस्तों, तीन नंबर Contactor एक बार एक्टिव होगा, फिर डीएक्टिव हो गया। फिर देखिए दोस्तों, ये रेड लाइट जलने लगा, हमारा पावर सप्लाई कंट्रोलिंग के लिए ओके है, इसको हम ऑपरेशन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैं ऊपर में ये फुट स्विच लगा हुआ है, ये देखिए दोस्तों, फुट स्विच को दबा के मैं ऑपरेशन करके आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, जैसे मैं फुट स्विच दबाएगा हमारा क्लॉकवाइज घूमना चालू हो जाएगा, मोटर फॉरवर्ड जाएगा। देखिए दोस्तों, फॉरवर्ड जा रहा है, मैं जहाँ छोड़ दूंगा वहीं ब्रेक हो जाता है, मतलब कि तीसरा Contactor एक्टिव हो जाता है, वो sixty volt DC supply coil को चला जाता है, डबल फेज होके वो मोटर को हमें ब्रेक कर देता है। देखिए दोस्तों, फिर से दबाएगा तो जाके जहाँ है वो वहीं रुक जाता है। फिर रिवर्स आया दोस्तों, देखो मैं आधा में छोड़ दिया तो वहीं रुक गया। फिर देखो दोस्तों, फिर चला तो फिर छोड़ दिया। देखो दोस्तों, ये नहीं होगा तो ये चलेगा, मोटर चलेगा, लेकिन क्या होगा, प्रॉब्लम होगा, ये प्रॉब्लम होगा। मैं देखिए निकाल के दिखा देता हूँ, डीसी सप्लाई निकाल दिया।
ठीक है दोस्तों, इसका जो 60 वोल्ट डीसी है मैं उसको निकाल दिया। और 60 वोल्ट डीसी निकालने के बाद में मैं जब चलाएगा मोटर छोड़ेगा वो ब्रेक नहीं लेगा। देखिए दोस्तों, अभी मैं ऑन किया, छोड़ दिया, छोड़ने के बाद में फिर भी घूम रहा है। देखिए दोस्तों, ऑन किया, छोड़ दिया, छोड़ने के बाद में फिर भी घूम रहा है। दोस्तों इसका मतलब है कि ये हमारा खतरा है, लिमिट स्विच पार कर जा रहा है, नहीं रुक रहा है। मतलब कि हमारा जो 60 वोल्ट है वो ब्रेक के लिए काम करता है। देखिए दोस्तों, अगर रिवर्स घुमाता है, जहाँ भी छोड़ दिया मैं फिर भी नहीं रुकता है। इसलिए हमारा खतरा बना रहता है, जिससे कि सरिया बेंड करते हैं हम लोग को, वही सरिया का रेंज में नहीं रहता है दोस्तों। इसलिए हम ये 60 वोल्ट यूज़ करते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, वापस से फिर इसको मैं लगा देता हूँ। लगा दिया इसको। सम देखिए दोस्तों, पहले समझिए, इधर भी ड्राइंग दिया हुआ है। देखिए दोस्तों, इधर थ्री फेज आ रहा है, थ्री फेज ये फॉरवर्ड Contactor है, ये रिवर्स Contactor है। जैसा कि C one, C two, C three ये तीनों हो गया। सी थ्री का काम क्या होता है, क्या होता है, जो ट्रांसफार्मर से निकला है, जो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगा है सिक्सटी वोल्ट, यहाँ आके इसका थ्रू Contactor का थ्रू होके देखिए दोस्तों you and we में लगा हुआ है। जैसा कि ये Contactor, दोनों Contactor का आउटपुट जो मोटर को जा रहा है उसमें दो में लगा है। जैसा कि ये हमारा जो चल रहा है, ये अगर जिस टाइम बंद होगा तुरंत टाइमर एक्टिव होके ये कॉइल को मैग्नेट करता है। मैग्नेट होने के बाद ये सिक्सटी वोल्ट सप्लाई ये दोनों कॉइल को जाके मोटर को जाता है, ब्रेक कर देता है, वहीं पे ब्रेक कर देता है दोस्तों। और दोस्तों इसका अंदर में और क्या है, देखिए दोस्तों, इस साइड में एक इंडिकेशन है उसका ऑन का, फॉरवर्ड स्विच है। आप स्विच भी दबा के, पुश बटन दबा के फॉरवर्ड कर सकते हैं, रिवर्स करते हैं। इमरजेंसी स्विच है, इस तरफ एक है, उस तरफ में एक है, दो इमरजेंसी स्विच रहता है। और इसका कवर उठाने के बाद में आपको मिलेगा दो लिमिट स्विच। देखिए दोस्तों, दो लिमिट स्विच का काम क्या होता है, जैसा कि हमारा ये फॉरवर्ड घूम रहा है, फॉरवर्ड घूम रहा है तो ये हर टाइम में हमारा एनसी में रहता है। अगर ये जाके ये जो पिन है, ये पिन में ये एनओ हो जाएगा। जब जैसा कि ऐसा ये टकराएगा तो एनओ हो जाएगा, एनओ हो जाएगा तो फिर उस तरफ में एक्टिव हो जाएगा, फिर इधर जब आएगा फिर घूमेगा। देखिए दोस्तों, ऐसा एन सी एन ओ हो जाता है, फिर ये डीएक्टिव होके यहाँ बंद हो जाता है, वहाँ कमांड चला जाता है, रिले को बंद हो जाता है, फिर ये एक्टिव हो जाता है, एनसी हो जाता है, कमांड मिल जाता है, फिर फुट स्विच दबाने के बाद में फिर रिवर्स घूमता है, ये फिर सेम प्रोसेस फॉलो करता है दोस्तों। दोस्तों मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा इसका कंट्रोल वायरिंग कैसा है, कैसा कंट्रोल होता है, मैं वायरिंग के साथ में बताऊंगा आपको। अगर दोस्तों मैं आपको कुछ सिखा पाए वीडियो में तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, Share कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जैसा कि मैं पहले video डालूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you for watching दोस्तों।